हाय एवरीवन, मैं हूँ उष्मा और आज की जो रिक्रूटमेंट है वो Heart It Out की तरफ से है और हायरिंग एक नहीं बल्कि छः जॉब रोल्स के लिए किया जा रहा है। कंपनी की तरफ से डायरेक्ट हायरिंग की जा रही है, किसी भी थर्ड पार्टी का इन्वॉल्वमेंट नहीं है और जो लोग अपना career content, finance, designing, software development की फील्ड में देख रहे हैं उनके लिए बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। इसे मिस बिल्कुल मत करिएगा क्योंकि छः जॉब रोल्स हैं और सभी के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन्होंने अलग अलग रखा हुआ है। तो फ्रेशर्स और एक्सपीरियंस सभी दोनों ही एलिजिबल हैं और अगर आप ग्रेजुएट है किसी भी डिसिप्लिन में तो आप भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। किसी प्रकार की इन्होंने कोई भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मैंडेटरी नहीं रखा है। अपना करियर बना सकते हैं इस फील्ड में और अगर आप चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दो ताकि आपको डेली दो work from home updates essential jobs की तरफ से मिलती रहे। कंपनी की प्रोफाइल के बारे में मैं आपको बता देती हूँ। ये बहुत बेसिक और बहुत फेवरेट क्वेश्चन है इस कंपनी का, तो रिक्वेस्ट है किसी भी जॉब रोल के लिए अगर आप अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो आपसे रिक्वेस्ट है एक बार कंपनी की प्रोफाइल ये रट लेना, याद कर लेना, अच्छे से समझ लेना, क्योंकि ये बहुत इनका मैंडेटरी और फेवरेट क्वेश्चन है, तो ये ज़रूर पूछा जाएगा। इसलिए मैंने आपको एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन में आपको फिर भी देना चाहूँगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको कंपनी की लिंक प्रोवाइड करा दी गई है ताकि आप एक बार वहाँ जाके भी चेक कर सकें। तो Heart It Out एक मेंटल हेल्थ और वेलबींग इनिशिएटिव है। जिन लोगों को मेंटल हेल्थ से रिलेटेड हेल्प चाहिए होती है उनकी बेसिकली ये मदद करते हैं। बहुत शॉर्ट में बताया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं। जो करंट ओपनिंग्स है इस कंपनी में वो छः जॉब रोल्स के लिए है। तो पहली जो है यहाँ पे First Responder Head के लिए है, दूसरी यहाँ पे Content Intern के लिए है और Finance Associate Designer के लिए है, साथ ही साथ Frontend QA Intern के लिए ये, ये इस जॉब रोल के लिए ये लोग इंटर्नशिप प्रोवाइड कर रहे हैं और Frontend Developer के लिए भी इंटर्नशिप प्रोवाइड कर रहे हैं। और सभी जो है वो workfromhome है, कोई भी वर्क फ्रॉम ऑफिस जॉब नहीं है। जो First Responder Head है वो कम्युनिकेशन, जिनका कम्युनिकेशन अच्छा है या जिन्होंने पहले कस्टमर सपोर्ट पे काम किया है उनके लिए ये जॉब है। अगर आप किसी भी डिसिप्लिन में ग्रेजुएट हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Content Intern, अगर आपने कंटेंट राइटर में प्रायर आपका अगर एक्सपीरियंस है या आपने कोई भी डिप्लोमा ले रखा है या आपका साइकोलॉजी से बैचलर्स है, मास्टर्स है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Finance Associate, अगर आपका बैकग्राउंड फाइनेंस से रिलेटेड है तो आप इसमें अप्लाई करिएगा। Designer, Frontend QA Intern और जो Frontend Developer है, तो अगर आप IT background से, सीएस बैकग्राउंड से हैं, आपको ये चीज़ें आती हैं, आपने सीख रखी है, डिप्लोमा है, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। सभी रिमोट है तो इसमें अप्लाई करिए, दोस्तों के साथ भी शेयर करिए ताकि इन छः जॉब में से अगर वो एलिजिबल हैं तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकें, क्योंकि अभी फ्रेश हायरिंग की जा रही है, बिल्कुल फ्रेश है। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगी, वैसे तो हर जॉब रोल के लिए अलग-अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन्होंने रखा है, फिर भी मैं आपको First Responder Head के बारे में बताऊंगी, क्योंकि एक जॉब रोल मैं आपको ये इसलिए बताना चाहूँगी ताकि आपको पता हो सके कि आप किस तरह इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सभी जॉब रोल के लिए सेम ही प्रोसेस है। तो एक हम ले लेते हैं फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स हेड को।
इसमें जो एप्लीकेशन फॉर्म, फॉर्म है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मिल जाएगा, वहाँ जाके भी आ, सारी जॉब रोल्स के लिए सबसे पहले आप eligliblity क्राइटेरिया चेक करिएगा, क्या जॉब रोल रहेगा वो एक बार ही चेक कर लीजिएगा। और सैलरी इन्होंने किसी भी जॉब रोल की डिस्क्लोज नहीं की है, हो सकता है आपके प्रायर एक्सपीरियंस जो भी रहा हो उसके बेसिस पे ये आपको सैलरी ऑफर करे। वैसे बहुत अच्छी कंपनी है और सैलरी बहुत अच्छी होती है इनकी। फिर भी मैं बताना चाहूँगी कि ये जो First Responders Head है इसकी अप्रॉक्सीमेटली सैलरी इन्होंने डिस्क्लोज तो नहीं की है, लेकिन एज़ पर द रिसर्च इनकी जो सैलरी जाती है 4.5 एल पी के आसपास जाती है। तो सैलरी सभी की बहुत अच्छी है, अप्लाई करिएगा, इंटर्नशिप भी ऑफर कर रहे हैं। तो जो First Responder Head है इसमें आपको जब आप एप्लीकेशन लिंक में क्लिक करेंगे तो आपको आपकी जो पर्सनल डिटेल्स है वो फिल करनी होंगी। टेल अस योर नेम, नाम, यहाँ पे जो भी प्रेफर्ड प्रोनाउंस है हिम या हर, जो भी आप इसमें मेंशन करेंगे वो आप ऐसे यहाँ पे लिख सकते हैं मेल या फीमेल में। और साथ ही साथ कॉन्टैक्ट नंबर आपका जो भी होगा वहाँ आपकी email ID, date of birth, कहाँ के लोकलाइट हैं आप, आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, आप कौन-कौन सी लैंग्वेजेस कंफर्टेबली बोल सकते हैं। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, तमिल, कन्नड़ा, हिंदी और इंग्लिश। इसके अलावा भी अगर आप कुछ और बोल सकते हैं तो अदर्स में आप क्लिक कर सकते हैं। Have you taken up leadership और मैनेजमेंट रोल बिफोर? आपने कभी मैनेजमेंट या लीडरशिप जैसे कि टीम वर्क हो गया, ऐसे किसी रोल में अगर आपने कभी पार्टिसिपेट किया हो या काम पहले किया, आपका प्रायर एक्सपीरियंस हो इन एरियाज़ में, तो आप इसमें येस या नो अपने हिसाब से क्लिक कर लीजिएगा। और अगर हाँ है तो could you tell us about the challenges highlight of your experience? क्या एक्सपीरियंस रहा है आपके चैलेंजेस के बारे में, अगर आपने कभी टीम में वर्क किया है तो क्या चैलेंजेस आपने फेस किया, वो यहाँ पे फिल करना होगा। इलेवेंथ क्वेश्चन इसमें ये है कि this is a full time job role, will you be able to dedicate seven to eight hours per day? Yes ही आपको क्लिक करना है, नो मत क्लिक करिएगा क्योंकि फुल टाइम जॉब रोल है, इन्होंने पहले ही मेंशन कर दिया गया है। साथ ही साथ अगर आपको आ, ये भी इन्होंने बोला है कि अगर आपको कभी ऑफिस विजिट करना पड़े, इन्होंने ऑफिस का जैसे बैंगलोर बेस्ड कंपनी है, अगर आपको वहाँ कभी विजिट करना है तो आप इसके लिए कंफर्टेबल हैं या नहीं, येस इसमें भी क्लिक करना है। साथ ही साथ how much would you rate your tech ability, आपकी क्या टेक्निकल एबिलिटी है उस हिसाब से आप किस, कितना आपको अपने आप को रेट करना चाहेंगे, यहाँ वो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। आपने अगर प्रायर किसी टूल में वर्क किया हो, जैसे कि अगर आप कस्टमर सपोर्ट पे काम किए हो तो उसमें जो भी टूल्स यूज होते हैं, आपकी टेक्निकल एबिलिटी कैसी है बेसिकली वो यहाँ पे पूछा गया है। आपका इंटरनेट एक्सेस कितना अच्छा है, यहाँ पे वो रेट करना है। नेक्स्ट है कि how did you hear about Heart It Out, अगर आपने यूट्यूब से या अगर आप हमारे चैनल से अगर आपको ये जानकारी मिल रही है तो ये चैनल का नाम डाल सकते हैं, और अगर कहीं और से भी आपको पता चला है तो आप यहाँ पे सोर्स लिख सकते हैं। Are you currently seeking therapy, इन्होंने ये मेंशन किया है कि अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई, आप मेंटली अनस्टेबल हैं या फिर आपने कभी कोई थेरेपी ली होगी, तो ऐसा करके इनका सवाल है। पता नहीं ये सवाल क्यों इन्होंने रखा है, लेकिन रख दिया है, तो आप यहाँ पे नो क्लिक कर सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली आई गेस ये डिप्रेशन वाला ऐसा एक सवाल है, तो आप इसमें नो ही क्लिक करिएगा। बाकी आपको कहाँ से ये रेफरेंस मिला है आप वो मेंशन कर सकते हैं। अगर आपके कोई साथी अगर ऑलरेडी Heart It Out में काम कर रहे हैं तो आप यहाँ पे वो मेंशन कर सकते हैं। अपना पोर्टफोलियो आप यहाँ पे भेज सकते हैं, मतलब आप अपना रिज्यूमे जो है वो यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। बाद में सेंड का ऑप्शन करिएगा, सबमिट का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। तो इस तरह आप इस जॉब रोल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा ही सेम प्रोसेस है सारी jobs के लिए, चाहे वो Content Intern हो, Finance Associate हो, डिज़ाइनर हो, Frontend Developer या Frontend Intern हो, सभी jobs के लिए सेम ही एप्लीकेशन प्रोसेस है। तो अप्लाई करिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कैसा रहा आपका इंटरव्यू, क्या क्वेश्चंस पूछे गए। इनके जो पर्क्स एंड बेनिफिट्स हैं मैं आपको वो भी बताना चाहूँगी। कॉम्पिटिटिव कॉम्पनसेशन है, फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स, आप अपने हिसाब से टाइम यहाँ पे प्रेफर कर सकते हैं। होम ऑफिस ऑप्शन है, मतलब workfromhome ऑप्शन है, जनरस हॉलीडेज मिलेंगी, feel invested, office parties and outings, birthday gifts और पेट फ्रेंडली ऑफिस। तो अगर आप ऑफिस जाना चाहते हैं तो ही इस पर कुछ ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगर आप workfromhome करना चाहते हैं तो वो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, अगर आप workfromhome जॉब ढूंढ रहे हैं तो फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स मिल जाएंगे आपको, कॉम्पिटिटिव कॉम्पनसेशन मिल जाएगा और होम का ऑप्शन तो मिल ही रहा है। So this is all about today's video. Comment section में बताइएगा कोई अगर क्वेरी हो, और कनेक्ट हो सकते हैं contact.essentialjobs@gmail.com पर। This is all about today's video and I wish you all the very best with the job applications. Thank you so much for watching this. कल हम फिर मिलेंगे एक नई workfromhome अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए stay connected and bye bye.